नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देख रहे हैं NH1 News. कल 11 मार्च को शिवरात्रि है और शिवरात्रि के मौके पर जो है कई सारे इवेंट्स जो हैं वो ऑर्गेनाइज़ करवाए जाते हैं और रिलीजियस फंक्शंस जो हैं वो ऑर्गेनाइज़ करवाए जाते हैं पूरे देश में। तो जम्मू की अगर मैं बात करूं तो टूरिज़्म डिपार्टमेंट ने जो है जम्मू में तीन दिन का जो मेला है वो ऑर्गेनाइज़ करवाया है। हर साल टूरिज़्म डिपार्टमेंट ये मेला जो है ऑर्गेनाइज़ करवाता है। ख़ास तौर पर पीरखो और शिवखोड़ी में जो है ये मेला करवाया जाता था, लेकिन इस साल जो है एक और एरिया ऐड किया गया है। परमंडल जो है वहाँ पर ये मेला जो है तीन दिन का मेला जो जिसकी हम बात कर रहे हैं वो ऑर्गेनाइज़ करवाया गया है। इसी पर बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं Neelam Khajuria ji, joint director tourism. इनसे बात करेंगे। सबसे पहले तो मैम बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे।
Thank you.
Ji ma'am, यही जानना चाहेंगे जिस तरह से टूरिज़्म डिपार्टमेंट ने ये तीन दिन का मेला ऑर्गेनाइज़ करवाया है, क्या कुछ खास रहने वाला है और जिस तरह से एक और एरिया जो है ऐड किया गया है परमंडल, वहाँ पर भी ये मेला इस साल ऑर्गेनाइज़ करवाया गया है, क्या कहेंगे?
देखिए, मैं आपको पहले तो आपके चैनल के माध्यम से सबको शिवरात्रि की शुभकामनाएं देती हूँ। फिर उसमें उसी के तहत मैं आपको ये बताऊंगी कि इस तरह का जो टूरिज़्म डिपार्टमेंट है वो इस तरह के प्रमोशनल इवेंट्स इसीलिए करता है ताकि हम उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारे जो स्पॉट्स हैं, जो हमारे साइट्स हैं जहाँ पे उनका वो आ सकते हैं, हम उनको प्रमोट करने की कोशिश करते रहते हैं। और उसी तहत एक हमारे पास आ जाता है स्पॉट, एक हमारा जो आप कह सकते हो सेक्टर है, that is religious tourism, pilgrimage tourism जिसको बोलते हैं। और पिलग्रिमेज टूरिज़्म में ये रहता है कि उसमें जितने भी हमारे रिलीजियस साइट्स होते हैं उसमें जितने श्रद्धालु थ्रॉन्ग करेंगे उतना ही हमारा, एक तो आप जानते ही हो कि जब इस तरह के मेले होते हैं, इस तरह के इवेंट्स होते हैं, टेम्परेरी एम्प्लॉयमेंट भी इंक्रीज़ हो जाती है। जैसे आज भी मैं आते हुए देख रही थी तो जहाँ पे शिव हमारे इस तरह के मेले हैं तो वहाँ पे गुब्बारे वाले, वहाँ पे ये छोटे छोटे सेक्टर्स, मतलब जो जो इस तरह के लोग जो हैं इनका एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ता है। और दूसरा जो हमारा मेन काम है टूरिज़्म को प्रमोट करना, तो जब ये इस तरह का मैसेज आता है, इस तरह का सारी साइट्स जो हैं लोगों को पता चलती हैं, तो लोग डिफरेंट कैपेसिटीज़ में, चाहे वो उसको देखने आ रहे हैं स्पॉट को, इसकी रिलीजियस इम्पोर्टेंस को अंडरस्टैंड करने आ रहे हैं या श्रद्धा से आ रहे हैं, तो जब इस तरह से लोग आते हैं तो हमारा जो टूरिज़्म है वो प्रमोट होता है। तो उसी सिलसिले में जो हमारा ये हम कार्यरत हैं। और इसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि तीन दिन का हमारा पीरखो में मेला तो है ही है, जिसका इनॉग्रेशन आज है। तीन दिन का हमारा जो चला आता था रनसू शिवखोड़ी में मेला, उसमें वो वो भी आज इनागुरेट हो रहा है। और हमने एक तीसरा स्पॉट इसमें ऐड किया है आज पुरमंडल, पहली दफ़ा, क्योंकि पुरमंडल भी एक बड़ा ऐतिहासिक स्थान है जैसे हम सब जानते हैं, और शिवजी को लेके उसकी महिमा बहुत ज़्यादा है।
हम वहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि पुरमंडल को रिलीजियस सर्किट में भी ला रहे हैं ताकि वो वहाँ की डेवलपमेंट भी प्रॉपर तरीके से की जा सके। तो उसी सिलसिले में हमने उसी को में कार्यरत होने की वजह से हमने उसको ऐड ऑन किया है। उसमें हमने जो है ये नया स्पॉट इस बार ऐड किया है। तो वहाँ पे बहुत तरह की होंगी, दर्शन तो होंगे ही होंगे, उसके साथ आप देख सकते हो कि बच्चों के लिए अम्यूज़मेंट राइड्स भी हैं, वहाँ पे आपको कल्चरल प्रोग्राम्स भी मिलेंगे। तो सबको मैं आपके चैनल के माध्यम से इनवाइट करूँगी, आप आएँ, शिव जी की, शिव जी के दर्शन करें, शिवरात्रि की जो मह-, महत्ता है उसमें आएँ, उनमें उनके दर्शन करें और इंजॉय करें।
जी मैम, जिस तरह से पुरमंडल की आपने बात की कि उसे भी जो है तरक्की जो है उस उस एरिया की हो, क्योंकि जिस तरह से काफ़ी जो है उस एरिया को काफ़ी ज़्यादा माना जाता है, तो क्या कुछ और स्टेप्स लिए जा रहे हैं पुरमंडल को ख़ास तौर पर नई पहचान देने के लिए?
मैं आपसे यही कह रही थी कि हमारे कुछ रिलीजियस सर्किट्स में हमने कुछ प्रोजेक्ट्स अभी बनाए हैं जो हमारे अभी अप्रूव होंगे। उसमें हमारा जो इस टाइम जो फर्स्ट प्रेफरेंस पे मैं कहूँगी हमारा जो रिलीजियस सर्किट में प्रोजेक्ट है वो पुरमंडल उत्तरवाहिनी का ही है। एंड आने वाले टाइम्स में आप देखेंगे कि ये स्पॉट जो है एक तो पॉपुलर तो पहले से ही है, लेकिन इसका जो है जो इंफ्रास्ट्रक्चर कभी-कभी उसमें कमियां रहती हैं या डिफ़िकल्टीज रहती हैं, तो वो सब जो है वो कमियां पूरी होने वाली हैं and it's going to be a good spot.
Ji ma'am, last में एक सवाल करूंगी कि टूरिज़्म डिपार्टमेंट जो है वो किस तरह से, क्योंकि कश्मीर का टूरिज़्म जो है वहाँ का स्पॉट्स किस तरह के हैं वो हम सब जानते हैं, काफ़ी जो है उन्हें लोग जानते भी हैं और लोग जाना भी चाहते हैं, लेकिन जम्मू में भी, जम्मू डिवीज़न की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी सारे ऐसे स्पॉट्स हैं जो एक्सप्लोर नहीं हैं, जिनको लोग नहीं जानते। तो टूरिज़्म डिपार्टमेंट किस तरह से काम कर रहा है जम्मू को ख़ास तौर पर टूरिज़्म स्पॉट बनाने के लिए?
देखिए, मैं तो इसमें पहले आपको ये बताऊंगी कि अ, हमारा जो टूरिज़्म को सबसे ज़्यादा परसेंटेज हमारा टूरिज़्म आज की डेट में जो सेक्टर कंट्रीब्यूट कर रहा है that is adventure tourism. और उसी को प्रमोट करने के लिए हमने जो है वो अपना जो है वो डिफरेंट स्पॉट्स पे एडवेंचर एक्टिविटीज़ जो हैं वो करवा रहे हैं, जिनमें से एक हमारी जो है अभी डोडा में हुई है, रिवर राफ्टिंग चैम्पियनशिप हुई थी, आप सबने उसको कवर भी किया होगा। एंड ईयरली हम इसका हमारा एक ये भी रहता है, हर साल के एनुअल कैलेंडर में हम जो है वाइट रिवर राफ्टिंग बरादरी रियासी से कराते हैं। इस तरह से जितने भी और पैराग्लाइडिंग के लिए हमने कुछ ट्रायल्स करवाए हैं जिनकी अभी जल्दी ही उनके भी परमिशंस मिल जाएंगे। तो मैं आपको ये कहूँगी कि टूरिज़्म डिपार्टमेंट जो है वो एडवेंचर एक्टिविटीज़ को ही सबसे पहले प्रमोट करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि हमारे बहुत सारे एरियाज़, जैसे आपने भी बात की, आपने कहा कि कश्मीर में तो लोग जाते ही हैं, मैं कहती हूँ कि जम्मू में भी आते हैं, ऐसी बात नहीं है। सिर्फ हमारे कुछ एरियाज़ जो हैं जो अनएक्सप्लोर्ड रह गए थे या जिन पे अभी थोड़ा काम करने की ज़रूरत थी, आज उस पे काम हो रहा है। आज हमारे पास बहुत कुछ है। देखो, मैं आपको बताऊंगी, हमारा बागे बहु में एक म्यूज़िकल फाउंटेन शुरू होने वाला है, ठीक है।
गंडोला जो पहले हम गुलमर्ग जाते थे लेने के लिए, है ना, उस वो आज हमारे पास दो स्पॉट्स में जम्मू में काम कर रहा है। वो हमारे पास बाहू रोपवे स्टेशन पे भी गंडोला चल रहा है और हमारे पास पत्नीटॉप में भी गंडोला चल रहा है। तो वो सब फैसिलिटीज़ जिसके लिए हम सोचते थे कि हमें पता नहीं अब हम इतनी दूर जा पाएंगे कि नहीं जा पाएंगे, वो आज हमको घर बैठ के मिल रही हैं। फिर अब हमारे पास बहुत सारे अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं इस टाइम हमारे पास टूरिज़्म डिपार्टमेंट के। तो जब ये सारी चीज़ें लोगों को मिलेंगी तो I am pretty sure कि जम्मू टूरिज़्म भी अपने आप में एक नाम बनेगा, एक पहचान बन जाएगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया मैम हमसे बात करने के लिए।
Thank you.
जी, तो टूरिज़्म डिपार्टमेंट जो है वो पूरी अच्छे तरीके से जो है वो काम कर रहा है। ख़ास तौर पर जम्मू को जो है, जो कुछ एरियाज़ उसके अनएक्सप्लोर्ड रह गए हैं उसको एक्सप्लोर करने के लिए, जिस तरह से मैम ने बताया कि किस तरह से गंडोला राइड की अगर हम बात करें, हम लोग हमेशा से सोचते थे कि हमें कहीं बाहर जाके ट्रैवल करना पड़ेगा अगर हम इस तरह की एडवेंचरस चीज़ें जो हैं वो जो है फेस करना चाहते हैं, तो अब जम्मू में भी जो है इस तरह की चीज़ें टूरिज़्म डिपार्टमेंट जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। और शिवरात्रि की अगर हम बात करें तो 3 दिन का जो मेला, जो इसकी हमने बात की कि इस बार जो है परमंडल में भी ये मेला जो है ऑर्गेनाइज़ करवाया गया है, तो आप भी जाइए इस मेले को जो है यहाँ पर जो ऑर्गेनाइज़ करवाया गया है इसका पूरा पूरा लुत्फ़ उठाइए। इसी तरह की अपडेट्स लेकर हम फिर लौटेंगे, तब तक के लिए मुझे और मेरी कैमरा पर्सन नेहरानी को दीजिए इजाज़त। देखते रहिए NH1 News.